हाय दिल। आज की तारीख है थर्टीन्थ मार्च 2005 फिर से सैटरडे नाइट 12:45 एएम और हमारी ये कहानी शुरू हुए छः हफ़्ते हो गए हैं। ये रिमाइंडर मैं आपको नहीं दे रहा हूँ। ये रिमाइंडर मुझे दिया गया है। अभी हमारे स्टूडियो में यहाँ मेरे डेस्क पर एक मैसेज छोड़ा गया है कि छः हफ़्ते हो गए हैं, हमें शो को शुरू करें। लेकिन हमारी इस कहानी में सिर्फ़ छः दिन गुजरे हैं। इसलिए आज का एपिसोड बिल्कुल अलग होगा, क्योंकि वो छः दिन और ये पिछले छः हफ़्ते कुछ भी नहीं है आज की कहानी के आगे, क्योंकि ये कहानी है मेरी ज़िंदगी के सबसे अहम छः मिनट के बारे में। क्या खास बात है इन छः मिनट में? Tumne Kisi Se Kabhi Pyaar Kiya Hai? हमारी ऑडिशन का टॉपिक, इस शो का टाइटल, इस सवाल का जवाब मिला मुझे उन छः मिनट में। ये कैसे हुआ? आज वही कहानी तुम्हें सुनानी है, दिल। तो पिछले एपिसोड में मैंने ये कहानी पॉज करी थी उस मोमेंट में जब तुमने मुझे ऑडिशन की रात दिल थामने वाला सरप्राइज़ दिया था, लास्ट मिनट पर मेरे सामने प्रकट होकर। और फिर यहाँ शुरू होती है मेरी वो छः मिनट की क्लॉक, और इसके लिए हमें वापस जाना पड़ेगा वहीं पर रियल टाइम में। हम वापस ऑडिटोरियम में हैं, रात के ग्यारह बजे हैं। तुम मेरे सामने खड़ी हो। तुमने मुझसे अभी अभी एक सवाल पूछा है कि क्या मैं तुम पर भरोसा कर सकता हूँ, और अभी तक जो भी चल रहा था मेरे दिमाग में वो सब अब डिलीट हो गया है। पता है दिल, मैंने सबसे पहले क्या नोटिस किया? तुम्हारा स्कार्फ। तुमने एक रेड स्कार्फ पहना है और मेरा शौक अभी भी शायद काफ़ी लंबा चल रहा है, क्योंकि मैं बता नहीं सकता कि मैंने तुम्हारे सवाल का जवाब दिया भी है कि नहीं, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि हमारे बीच लाइव ऑडियो की तार काट दी गई है। अभी सिर्फ वीडियो दिख रहा है मुझे।
मैंने जो भी कहा या नहीं कहा, तुम और तुम्हारा स्कार्फ मुझसे दूर जा रहे हो स्टेज की तरफ़। तुम मुझसे दस कदम दूर हो और मैं तेज़ी से तुम्हारे पीछे पीछे चल रहा हूँ। जैसे कि तुम्हारा रेड स्कार्फ एक मैग्नेट है जो पहली बार मेरे करीब आया है। तुम स्टेज पर चढ़ रही हो और मैं भी चढ़ने ही लगा हूँ जब एक हाथ मुझे रोक देता है। वो तुम्हारा हाथ है। तुम्हारा हाथ मेरी चेस्ट पर है और इस पल में मैग्नेट का पुल काफ़ी स्ट्रांग है। ग्रेविटी भी इसके सामने फीकी है। तुम मुझसे कुछ कहती हो, लेकिन मुझे सिर्फ़ तुम्हारे होठ हिलते हुए दिख रहे हैं। अभी भी सिर्फ़ वीडियो दिख रहा है मुझे, कुछ ऑडियो है ही नहीं। तो मैं ज़रूरत से ज़्यादा तेज़ वॉल्यूम में तुमसे कहता हूँ, क्या? तुम अपना हाथ मेरी चेस्ट पर से हटाती हो और अब जाकर ऑडियो धीरे धीरे वापस आ रहा है। तुम कहती हो, यहाँ से मैं संभाल लूँगी। तुम मेरे हाथ में एक चीज़ पकड़ाती हो, मेरी स्क्रिप्ट, जो मुझे अब पता चला है तुम तक पहुँच गई थी। गुड। लेकिन अब तुम इसके बिना ही स्टेज पर जा रही हो। I guess शायद ज़रूरी नहीं है या अच्छी नहीं है। कोई बात नहीं। मेरा राइटर बनने का सपना तो टूट ही गया था दो मिनट पहले। अब उसे वापस जोड़ने की क्या ज़रूरत है? तुम ही अपना एक्टर बनने का सपना पूरा कर लो। तो मैं अब स्टेज से उतर कर फ्रंट रो में एक सीट पर बैठ रहा हूँ। क्लब प्रेसिडेंट ने तुम्हारी परफॉर्मेंस के पाँच मिनट की क्लॉक शुरू कर दी है। पाँच पेज की स्क्रिप्ट है। क्या सब पाँच मिनट में कर लोगी तुम? तुम मेरी पहली लाइन वर्ड फॉर वर्ड कहती हो। दूसरी भी, तीसरी भी, लेकिन कुछ अलग बात है। कुछ अलग ही लग रहा है मुझे। पहले कभी ऐसा महसूस नहीं किया है मैंने। मेरे शब्द कभी किसी और ने नहीं कहे हैं। मुझे अपने आसपास देखना चाहिए। लोगों का रिएक्शन समझना चाहिए। लेकिन ये पाँच मिनट बहुत ज़रूरी है मेरे लिए। तब भी थे और अब भी हैं। सिर्फ़ तुम्हें देखना है मुझे इन पाँच मिनट के लिए। तब भी और अब भी।
दूसरे पेज पर तुमने एक लाइन बदल दी है, बेहतर कर दी है, और अब ढाई मिनट पर मुझे एक थॉट अचानक से आई है कि मुझे तुमसे प्यार हो रहा है। फिर से? नहीं, कि वो वाली फीलिंग तो नहीं है जो पिछले हफ़्ते तुम्हें पहली बार देखने पर हुई थी। अब ये प्यार तुमसे है या इस कैरेक्टर से जो मैंने लिखा है? किससे प्यार है मुझे? जो तुम सामने हो या जिसे मैं देखना चाहता हूँ? तीसरे मिनट के शुरू होने पर मेरे पास एक जवाब है। मेरी आँखें बंद हैं। मेरा प्यार शुरू हुआ है तुम्हारी आवाज़ से। मैं तुमसे पहले मिल चुका हूँ, लेकिन इस आवाज़ के साथ पहली मुलाकात है मेरी। तुमने मेरी बातों को जान दे दी है। अब वो तुम्हारी बात है। तुम शब्दों को इधर से उधर कर रही हो। कुछ बात लंबी कर रही हो तो कुछ छोटी। अब ये कहानी तुम्हारी है। सब समझ रहा हूँ मैं। यही फ़र्क है एक राइटर और एक एक्टर में। और अब चौथे मिनट में सब क्लियर हो गया है। हाँ, ये प्यार ही है। लेकिन कोई पुराना प्यार नहीं है ये। बिल्कुल नया है ये। और एक नया लक्ष्य दे रहा है मुझे ये प्यार। अपने शब्दों को बेहतर बनाना चाहता हूँ मैं। तुम्हारी आवाज़ के काबिल बनाना चाहता हूँ मैं इन्हें। मेरा हर लफ्ज तुम्हारी आवाज़ के लायक होना चाहिए। अब यही मेरा जुनून है। अब यही मेरा मकसद है। आखिरी मिनट चल रहा है। अब वापस आँखें खुल चुकी हैं मेरी। पूरा ऑडिटोरियम खाली है। सिर्फ़ मैं और तुम हैं यहाँ। मैं सिर्फ़ तुम्हारे लिए कहानी लिख रहा हूँ और तुम सिर्फ़ मुझे वो कहानी सुना रही हो।
हमारे बीच अब एक डोर है, तुम्हारे इस लाल स्कार्फ के धागे से बनी। मैंने अब ठान ली है कि तुम इस स्टेज से उतरकर कहीं भी चली जाओ, कि तुम्हारे दिल में कुछ भी हो, कि इससे आगे हमारे बीच कुछ हो या ना हो, अब ये डोर मेरे दिल से जुड़ चुकी है। मेरी कहानी का कागज़ भी तुम हो और कलम भी तुम। मेरी हर कहानी अब तुम्हारी है दिल। मेरे राइट से एक लाउड सी आवाज़ आती है। ऑडिटोरियम फिर से भर गया है। पाँच मिनट खत्म हो गए हैं। तुम स्टेज पर चुपचाप खड़ी हो। अब कहीं से तालियों की आवाज़ आ रही है। मैं आसपास देखता हूँ तो सब धुंधला है। आँखें नीचे करता हूँ तो देखता हूँ कि ये ताली तो मेरे हाथ ही बजा रहे हैं। तीन सेकंड बाद पूरा ऑडिटोरियम ताली बजा रहा है। तुम्हारी आँखें अब मुझे ढूंढ रही हैं। तुम मेरी तरफ़ पॉइंट करती हो और पूरे ऑडिटोरियम को मेरा नाम बताती हो। मैंने आज पचास एक्टर्स को परफॉर्म करते हुए देखा है। किसी ने भी अपने राइटर को क्रेडिट नहीं दिया था, सिवाय तुम्हारे दिल। अब तुम ताली बजा रही हो। मेरी आँखों को आसपास दिखाई भी दे रहा है कि कुछ लोग तालियाँ बजा रहे हैं, लेकिन मुझे सिर्फ़ तुम्हारी ताली सुनाई दे रही है। फिर से पूरा वीडियो दिख रहा है मुझे, लेकिन ऑडियो सिर्फ़ तुम्हारा है। मुझे सिर्फ़ तुम्हें इम्प्रेस करना है। आज से मेरी ऑडियंस सिर्फ़ तुम हो, दिल। समझ गया हूँ मैं कि पहले जितनी भी मैच्योरिटी दिखाने का मन किया, अब तो नहीं इग्नोर कर सकता मैं कि मुझे तुमसे प्यार होने लगा है। I am in love. नहीं वापस ले सकता मैं इस एहसास को। Dil Ko Tumse Pyaar हो चुका है, दिल। तीर अब कमान से निकल चुका है। बस एक प्रॉब्लम है कि ये तीर वापस आकर मुझे को लग गया है, क्योंकि तुम्हें कुछ पता ही नहीं है दिल।
अपने आप को घायल कर चुका हूँ मैं। छह महीनों से अपनी ही मरहम कर रहा हूँ मैं और छह हफ्तों से तुम्हें सब समझाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं। जब मैंने ये ऑडिशन की स्क्रिप्ट लिखी थी, तब शायद पढ़ी नहीं थी। जब तुम्हें कहते हुए सुना, तब समझ आया कि अपने आप से क्या कहना चाहता था मैं। हाँ, मैंने किसी से प्यार किया है, तुमसे, दिल। सिर्फ़ छह मिनट में। और दिल, ये दीवानों वाला प्यार नहीं है। ये होश खोने वाला प्यार नहीं है। ये जुनून वाला प्यार भी नहीं है। क्योंकि इस प्यार में अभी कुछ है ही नहीं। प्यार तो हो गया है, लेकिन कैसा प्यार है ये? और दिल, इस सवाल का जवाब हमें अगले एपिसोड में ढूंढना पड़ेगा। यह है दिल्ली यूनिवर्सिटी का midnight radio. It's Saturday night और आप सुन रहे हैं Tumne Kisi Se Kabhi Pyaar Kiya Hai. गुड नाइट दिल।